हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके सामने टमाटर की Tawa Fry Chutney बनाने जा रही हूँ। तो इसे बनाने के लिए देखिए कि किस तरह से बनाते हैं। सबसे पहले हम एक तवा लेंगे, तवे पे हम थोड़ा सा ऑयल डालेंगे, टू टेबल स्पून, और इसमें हम लहसुन डाल लेंगे। मैंने ये थोड़ी सी लहसुन की कली डाली है, सात आठ कली। इन्हें हम फ्राई कर लेंगे। जब ये अच्छे से फ्राई हो जाएँगी तब हम इसमें थोड़ी सी साबुत लाल मिर्ची डालेंगे। ये तीखी बनती है तो इसमें हम थोड़ी सी लाल मिर्च डालेंगे साबुत। लहसुन को मैंने बाहर निकाल लिया है और 10-12 मैंने साबुत लाल मिर्चें लिए हैं, इन्हें भी हम फ्राई कर लेंगे लो फ्लेम पर। हाई फ्लेम से नहीं करेंगे वरना धसक उठती है। लो फ्लेम पर भून लेंगे अच्छे से। जब ये अच्छे से भुन जाएगी इन्हें भी हम बाहर निकालेंगे। अब ये मिर्चें भी हमारी भुन गई हैं, फ्राई हो गई हैं। इन्हें हम लहसुन के साथ बाहर निकालेंगे। अब यहाँ पर हम टमाटर को लेंगे, टमाटर को बीच में से दो पीसों में कट कर लेंगे और बचे हुए ऑयल में तवे पर रखेंगे। दो पीसों में कट करके रखा है। इन्हें हमें भी सेलो फ्राई करना है और अलट पलट करते हुए इन्हें हम भून लेंगे। बीच बीच में एक दो बार अलट पलट कर देंगे। दो तीन मिनट के बाद अब ये मैंने पलट दिए हैं। इन सभी टमाटरों को मैंने एक बार पलट दिया है। अब एक बार फिर से पलटेंगे। इस तरह से ये टमाटर का छिलका जब बिल्कुल सॉफ्ट हो जाएगा तो हम फोक की सहायता से इसे अलग हटा देंगे। ये बहुत आसानी से हट जाता है। अगर आपको इस तरह से निकालने में दिक्कत हो तो एक प्लेट में निकाल कर थोड़ा सा ठंडा करके हाथ से तब भी निकाल सकते हैं, उससे और भी आसानी से निकल जाता है। सभी टमाटरों के छिलके इसी तरह से हटा देंगे। अभी मैंने सारे टमाटर पलट दिए हैं और इन सबके छिलके अलग हटा देंगे। जो जो फ्राई होते रहेंगे, भुनते रहेंगे, उन टमाटरों के सभी के छिलके इसी तरह से हटा देंगे।
अब ये सभी टमाटरों के छिलके अलग कर दिए हैं और टमाटर भी बहुत अच्छे से सॉफ्ट हो गए हैं। हमने जो साबुत लाल मिर्च और लहसुन फ्राई की थी, इन्हें हम पीस लेंगे मिक्सी के जार में डालकर। थोड़े से पानी के साथ पीस लेंगे। अब ये मैंने मिर्ची और लहसुन का पेस्ट तैयार कर लिया है। अब ये पेस्ट भी हमारा तैयार हो गया है और टमाटर भी हमारे बहुत अच्छे से भुन गए हैं। अब हम इसमें मसाले डालेंगे। वन टेबल स्पून अचार का मसाला, आधा चम्मच भुना हुआ जीरा, एक चम्मच नमक स्वाद अनुसार, एक चम्मच सूखा धनिया, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, इन सबको डाल देंगे। इसके बाद हमने जो पेस्ट तैयार किया था उसे भी डाल देंगे और इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। सारे मसालों को अच्छे से मिक्स करके भून लेंगे। पोटैटो मैशर से अच्छे से मैश कर लेंगे। अगर आप, आपको बिल्कुल बारीक करनी है तो मिक्सी के जार में भी पीस सकते हैं ठंडा करके, लेकिन पराठों के साथ ये इसी तरह से चटनी बहुत अच्छी लगती है। तो मैं पोटैटो मैशर से अच्छे से मैश कर लूँगी। इस चटनी को एक बार बनाकर हम पूरे वीक के लिए फ्रीज में रख के खा सकते हैं। अब ये अच्छे से मैंने मैश कर लिया है। जिसमें हमने मसाले पीसे थे उसमें मैंने थोड़ा सा पानी डालकर इसमें डाल दिया है और इसे भी अच्छे से मिक्स करके पका लेंगे। ये बहुत ज़्यादा तीखी होती है, चटपटी, और खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। इसे अच्छे से पका लेंगे। अब ये टमाटर की चटनी बहुत अच्छे से बनकर तैयार हो गई है। ऊपर से हम इसमें थोड़ा सा हरे धनिया को कट करके डालेंगे। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब ये हमारी चटपटी मसालेदार तवा फ्राई टमाटर की चटनी बनकर तैयार हो गई है।
अब हम इसे किसी भी बर्तन में बाहर निकालेंगे और खाने के साथ इसे हम सर्व कर सकते हैं। Thank you.